स्वागत है दोस्तों आप सभी लोगों का आपके अपने ही चैनल Cric11 Prediction में। गाइस आज की वीडियो में हम लोग कवर करने वाले हैं lanka premiere league का मैच नंबर 10, जो कि यहाँ से खेला जाएगा cs vs jk, मतलब कि कोलंबो स्टार्स और जाफना किंग्स के बीच में। तो ऐसे में दोनों टीमों की क्या कुछ पॉसिबल प्लेइंग 11, क्या कुछ पॉसिबल चेंजेस हो सकता है, खिलाड़ी क्या कुछ रिकॉर्ड रखते हैं, वीडियो में फुल डिस्कस किया जाएगा। So without wasting your time हम लोग वीडियो को स्टार्ट करते हैं। देखो आप लोगों से इंपॉर्टेंट बात एक मैं बता दूं कि अगर आप लोग telegram के चैनल पर नहीं हो तो आ जाना, जिसका कि लिंक वीडियो के कमेंट बॉक्स और डिस्क्रिप्शन में मैंने प्रोवाइड करा दिया है। अगर लिंक वर्क नहीं करता है तब आप लोग क्रिक 2580 इतना लिखकर सर्च करके आ सकते हो, ठीक है। बाकी देखो सब्सक्राइबर देखकर स्किल्स का अंदाजा मत लगाना, because ये मेरा सेकंड चैनल है, तो हो सकता है आपके आते आते और ये घट बढ़ सकता है। यहाँ पे आओगे तो फिर आपको बहुत बेनिफिट होने वाला है, क्योंकि 80% यहाँ पे हम लोग कॉन्टेस्ट विन करते हैं, चाहे कोई सा भी मुकाबला हो। अब कल ही का देख लो, यहाँ पे इंडिया वुमेन ऑस्ट्रेलिया वुमेन का मुकाबला था, एकदम अल्ट्रा क्लीन स्वीप यहाँ पे हुआ है। जो लोग यहाँ पे होंगे सारे लोग इंजॉय करते हैं। बाकी अगर आप नहीं इनमें आते हो तो आप भी आ सकते हो। देख सकते हो यार बहुत बड़े बड़े मार्जिन से यहाँ पे मैंने क्लीन स्वीप करवाया है। बाकी देखो वेस्ट इंडीज़ वुमेन और यहाँ पे जो मुकाबला खेला गया था इंग्लैंड वुमेन्स के बीच में, ये तो मैंने बोल दिया था कि भाई ये मुकाबला अच्छा जाने वाला है, आप इसमें अच्छा इन्वेस्ट कर सकते हो, और हुआ भी खैर वैसे ही। मैं आपको यहाँ से दिखाता हूँ, पहले देख लो lanka premiere league भी जो कल का दूसरा मुकाबला खेला गया था, ये भी यहाँ से अल्ट्रा क्लीन स्वीप था और मतलब नाइन्टी परसेंट विनिंग हुई थी। बाकी यहाँ से देख लो जो कि वुमेन्स का मुकाबला था, ये भी देख सकते हो कितनी लाजवाब विनिंग हुई थी। तो किसी कुछ इस प्रकार की टीम विद गाइडेंस आप लोगों को यहाँ पे प्रोवाइड करा दी जाती है। बाकी अगर आप लोग लॉस में हो, लॉस कवर करना चाहते हो तो यहाँ पे ज्वाइन हो जाना। देखो सब्सक्राइबर देखकर मत आना, अगर आप आओगे तो फिर हो सकता है आपको भी कोई देखकर यहाँ पर आएगा, तो आप सब्सक्राइबर देखकर यहाँ पे स्किल्स का अंदाज़ा मत लगाना। बाकी जितने लोग हैं यहाँ पे वो सारे इंजॉय करते हैं, तो अगर आप इनमें नहीं आते तो आप भी आ सकते हो। चलो दोस्तों वीडियो को हम लोग फाइनली यहाँ से स्टार्ट करते हैं। आप लोगों को बताता चलूँ, डबल हीडर का दूसरा मुकाबला खेला जाएगा। पहली वीडियो ऑलरेडी मेरे चैनल पे है, अगर आप लोग खेलना चाहते हो तो जाकर उस वीडियो को पहले देख लेना। 12 दिसंबर को सात बज के तीस मिनट पे आप लोगों को अपने भारत टाइम अनुसार शाम को ये मुकाबला देखने को मिल जाएगा, जो कि पालकले इंटरनेशनल क्रिकेट स्टेडियम का ग्राउंड रहने वाला है। अब यहाँ पे पिच क्या कुछ बिहेव करती है, उससे पहले मैं आप लोगों को प्रैक्टिकल वाइज यहाँ पे दिखाता हूँ कि यहाँ पे मुकाबले हुए हैं तो हुआ क्या क्या है। तो देखो यहाँ पे पहला एक मुकाबला खेला गया था मैच नंबर 6, यहाँ पे मतलब कह सकते हो एक मतलब लो ही स्कोर हुआ था, ठीक है, लेकिन उसके बाद एक अच्छा खासा स्कोर बन गया था। और मैच नंबर 7 में फिर मैच नंबर 8 हुआ, इसमें भी बहुत अच्छा खासा स्कोर, इसमें तो यार लाजवाब स्कोरिंग हुई थी, बताने की आवश्यकता नहीं होनी चाहिए। हाईएस्ट इस मतलब एल पी एल का इस साल के यहाँ पे स्कोरिंग हुई थी 240 रन, जो कि जाफना किंग्स द्वारा बनाया गया था। तो ओवरऑल आप लोग ये ना फ्लैट सरफेस है तो बैटिंग करने के लिए अच्छी खासी आप सरफेस मान के चल सकते हो, क्योंकि बाउंस वगैरह अच्छा है यहाँ पे पिच पे। तो बैट्समैन अगर बॉल को अच्छे से टैकल करेंगे तो आप लोगों को यहाँ पे अच्छा खासा स्कोर करेंगे। बाकी बाउंड्री भी बहुत बड़ी है नहीं, लेकिन जो फास्ट बॉलर होते हैं ना आप लोगों को गेम में वो भी बहुत अच्छा खासा आते हुए दिख सकते हैं। तो आप लोग ये सोचकर यहाँ पे कॉम्बिनेशन ट्राई कर सकते हो। देखो t20 डोमेस्टिक इस ग्राउंड पे जब जब होते हैं होता क्या कुछ है, ग्यारह मुकाबले खेले गए हैं, बैटिंग फर्स्ट करने वाली टीम ने सात, चेज करने वाली टीम ने चार मुकाबले को वन किया है। और यहाँ से मैं आप लोगों को दिखाता हूँ इस साल में क्या कुछ हुआ है। तो आप लोग देखिएगा पालकले स्टेडियम, यहाँ पे एक मुकाबला चेजिंग करने वाली टीम ने वॉन कर लिया था, लेकिन उसके बाद देखिएगा दो मुकाबले बैट फर्स्ट करने वाली टीम ने वॉन किया है और बहुत बड़े बड़े मार्जिन से वॉन किया है। तो हो सकता है जो टीम यहाँ पे टॉस जीतेगी फर्स्ट बैट करना ज़्यादा प्रेफर कर सकती है, because मतलब ना चेज करने में डिफिकल्टी आता है। एवरेज फर्स्ट इनिंग स्कोर 155, 160, मेरे ख्याल से ये बढ़ गया होगा, ठीक है, 170 आप लोग मान के चल सकते हो जिस तरह की यहाँ पे स्कोरिंग हो रही है। पिछले मुकाबले में हाईएस्ट स्कोर बना था जाफना किंग्स द्वारा 240 रन चार विकेट के नुकसान पे। बाकी लोएस्ट देखिएगा एसएलसी रेड्स का है बानवे रन दस विकेट के नुकसान पे है। स्कोरिंग पैटर्न पर हम लोग नजर डालते हैं तो 150 से कम पांच बार स्कोर बना, 150 से 170 के बीच में तीन बार स्कोर बना, बाकी 170 से 190 के बीच में भी दो बार स्कोर बना है। और पिछला मुकाबला तो 240 का स्कोर बन गया था, तो 190 से ज़्यादा एक बार स्कोर बना है। अब देखो जहां तक मुझको लगता है ना ये स्कोरिंग 170 से 190 के बीच में आप लोग मान के चल सकते हो। जिस तरह की पिच मतलब बैट्समैन को सपोर्ट कर रही है, I think इतना स्कोर बनना चाहिए। बात करते हैं दोस्तों यहाँ से जेके की क्या कुछ पॉसिबल प्लेइंग इलेवन रहने वाली है विथ रिसेंट स्कोर कार्ड के साथ। तो होप आप लोग वीडियो को एंजॉय कर रहे होगे तो लाइक करना, जो लोग चैनल पर होंगे सब्सक्राइब कर कॉल नोटिफिकेशन बेल आइकन को प्रेस कर देना। बाकी देखो एक चीज़ इंपॉर्टेंट बताता चलूँ कि इस बार का लंका प्रीमियर लीग काफ़ी अनएक्सपेक्टेड तरह से खेला जा रहा है, मतलब कि कोई जो कि प्रमुख बैट्समैन है उसको बैटिंग नहीं मिल रहा है, जो कि प्रमुख बॉलर है उसको बॉलिंग नहीं मिल रहा है। तो यही कहूँगा इन्वेस्ट इन्वेस्टमेंट लेस करना। और जो कि कल से बिग बैश लीग स्टार्ट होने वाली है तो वो एक अच्छा टूर्नामेंट है, तो ये भी एक ऑफिशियल टूर्नामेंट। लेकिन यहाँ पे होता क्या है कि सत्तर परसेंट डोमेस्टिक के खिलाड़ी खेलते हैं और तीस परसेंट यहाँ पे इंटरनेशनल खिलाड़ी खेलते हैं। लेकिन जो कि बिग बैश लीग है वहाँ पे आप लोगों को क्वालिटी मतलब वहाँ पे उल्टा होता है, मान के चल सकते हो सत्तर परसेंट वहाँ पे इंटरनेशनल खिलाड़ी खेलते हैं और तीस परसेंट वहाँ पे डोमेस्टिक खिलाड़ी खेलते हैं। अब देखो डोमेस्टिक वैसे खिलाड़ियों का मैं आप लोगों को रिकॉर्ड तो बता देता हूं, पर फिर भी उनको जज करना मुश्किल होता है कि कभी हम लोगों ने उनको खेलते हुए देखा नहीं है। बात करते हैं देखो रहमानुल्लाह गुरबाज के साथ आप लोगों को अविष्का फर्नांडो ओपनिंग करते हुए दिख जाएंगे। गुरबाज की बात करते हैं तो प्लेयर ऑफ the match थे पिछले मुकाबले में, तिहत्तर रनों का लाजवाब स्कोरिंग किए थे। उससे पहले फ्लॉप थे, लेकिन इन्होंने प्रूव कर दिया कि क्यों इनका वर्ल्ड क्रिकेट में इतना अच्छा नाम है। अफगानिस्तान टीम के एक बहुत ही मजे हुए विकेट कीपर खिलाड़ी हैं। बाकी अविष्का फर्नांडो जिन्होंने चौवन रनों का स्कोर किया था। उसके बाद देखो धनंजय डिसिल्वा 19 रन प्लस बॉलिंग से भी एक विकेट मिला था। अब देखो बैटिंग क्रम भी ना इन लोगों में ज़्यादा कुछ फिक्स नहीं रहता, लेकिन मोस्ट ऑफ the probably जो रहता है मैं उसके अनुसार आप लोगों को बता रहा हूँ। बाकी सदीरा स्वामी विक्रमा की बात करते हैं तो अड़तीस रनों का स्कोर इन्होंने किया था। वहीं शोएब मलिक के भी बत्तीस रन थे। बाकी थिसारा परेरा भी not out बारह रनों का स्कोर किए थे। तो एक तरह से देखा जाए जितने भी बैट्समैन की यहाँ से बैटिंग आई थी सबने यहाँ से ऑलमोस्ट पार्टी ज्वाइन किया ही था। अब देखो जैसे कि मैं कह रहा हूँ अनएक्सपेक्टेड क्यों हो रहा है, देखो दुनित विलिंगे जो इस टीम के एक प्रमुख बॉलर हैं, अब इनको पिछले मुकाबले में ना बैटिंग मिली थी ना ही बॉलिंग मिली थी, तो आप इसी से अंदाजा लगा सकते हो। बाकी पिछले मुकाबले में सुमिंदा लक्षण खेले थे, अब खेले थे तो इनको टेस्ट करना चाहिए था कि अगर बतौर बॉलर खेलें तो क्या कुछ ये कर सकते हैं, लेकिन इनसे बॉलिंग ही नहीं करवाई गई। दिलशान मधुशंका की बात करते हैं तो एक विकेट इनको मिला था। बाकी महेश थिश्ना यहाँ से एक भी विकेट नहीं निकाल पाए थे।
और भिनरू फर्नांडो चार विकेट निकाले थे। और मुझको यही समझ नहीं आ रहा था कि भिनरू फर्नांडो को इन लोगों ने बाहर क्यों बैठाया है, क्योंकि जब पहला मुकाबला भी इन्होंने खेला था तो तीन विकेट इन्होंने निकाला था, फिर I don't know क्यों इनको टीम बाहर बैठा दी थी। देखो इनके तरफ से बॉलिंग इन्फॉर्मेशन पहले ये देख लो कि कौन सा बॉलर कहाँ पे बॉलिंग करता है। तो थिसारा पेरेरा, महेश तीक्ष्णा और प्रमोद दिलशान मधुशांका आप लोग ओपनिंग में मान सकते हो। डेथ में बिनरू फर्नांडो और दिलशान मधुशांका को मान के चल सकते हो। बाकी खिलाड़ी इनके तरफ से जो कि बेंच पे गए, आप लोग रिसेंट का स्कोर देख सकते हो। अगर जमान खान जमान खान खेलेंगे तो डेथ में ये भी बॉलिंग करते हैं। बाकी जेम्स फुलर भी डेथ में बॉलिंग करते हैं। बाकी विजयनाथ की बात करते हैं तो इनका बहुत अच्छा परफॉर्मेंस था, फिर भी इनको बेंच पे भेजा गया है। तो हो सकता है यहाँ से संदाकन लक्षण को बाहर करके ना आप लोगों को विजयनाथ खेलते हुए दिख सकते हैं। बॉलिंग इन्फॉर्मेशन भी देखिएगा तो काफ़ी ज़्यादा बॉलर्स यूज़ होते हैं जो कि आप लोगों को अच्छी खासी ओवर कर सकते हैं। तो महेश तीक्ष्णा का नाम मान सकते हो, फर्नांडो का नाम मान के चल सकते हो। अगर फूलर खेलेंगे तो ये अच्छी खासी ओवर करेंगे, विजयनाथ खेलेंगे तो ये अच्छी खासी ओवर करेंगे। बाकी धनंजय डिसिल्वा का ओवर कटते रहता है, ठीक है। बाकी देखो दिलशान मधुशांका खेले थे पिछले में तो चार ओवर इन्होंने डाल दिया था। बाकी सुमिंदा लक्षण की बात करते हैं यहाँ से, यहाँ से थोड़ा देखिएगा बाय मिस्टेक हो गया था। सुमिंदा लक्षण पिछले मुकाबले में ओवर किए थे और इनको दो विकेट भी यहाँ से मिला था, ठीक है। थोड़ा सा बाय मिस्टेक मैंने लिख दिया था तो आप लोग देख लेना, एक बार मैंने करेक्ट कर दिया है। दो विकेट इनको मिला था, लेकिन फिर भी मैं कहूँगा कि ये बाहर जा सकते हैं। क्यों बाहर जा सकते हैं? क्योंकि देखो यहाँ से मैं एक चीज़ दिखाता हूँ, इनकी इकॉनमी देखो भाई, साढ़े बारह की इकॉनमी से अगर टी ट्वेंटी में इनको रन पड़ रहा है तो कहीं ना कहीं इनके दो विकेट लेने से फिर कोई टीम को फ़र्क पड़ने वाला नहीं है। और हो सकता है विजयनाथ जो कि बहुत अच्छा परफॉर्मेंस कर रहे थे और टीम उनको इसी तरह बाहर कह सकते हो भेज दिए, या फिर जेम्स फुलर को भी इसी तरह बाहर भेज दिए, तो हो सकता है यहाँ से आप लोगों को विकेट भले से लिए हैं लेकिन इनके विकेट की ज़्यादा कोई महत्व रहने वाला नहीं है। तो सुमिंदा लक्षण इस मुकाबले में आप लोगों को बाहर बैठते हुए दिख सकते हैं। तो मैंने करेक्ट कर लिया है, थोड़ा सा बाय मिस्टेक वहाँ पे टाइपिंग की प्रॉब्लम हो गई थी, तो आप लोग एक बार देख लेना, ठीक है। बात करते हैं देखो सीएस की क्या कुछ possible playing eleven with recent score card रहने वाला है। तो निरोशन डिकवेला के साथ पिछले मुकाबले में एंजेलो मैथ्यूज ओपनिंग करने आए थे, जहां डिकवेला ने अंठावन रनों का स्कोर किए थे और I think retired हट होकर ये आउट मतलब वापस गए थे, आउट नहीं हुए थे। बाकी उससे पहले भी बासठ का स्कोर इन्होंने किया हुआ है। वहीं एंजेलो मैथ्यूज का देखिएगा तो नौ रनों का स्कोर इन्होंने किया था, बॉलिंग से कोई भी विकेट नहीं निकाल पाए थे। लेकिन अच्छी बात यह है कि ओपनिंग कर रहे हैं, टीम के कैप्टन है, प्लस कुछ बॉलिंग भी कर रहे हैं। नवोद परवंथिना की बात करते हैं तो एक विकेट इनको मिला था। और अब देखो ये एज अ बैट्समैन खेल रहे थे, लेकिन पिछले मुकाबले में बॉलिंग किए थे, बैटिंग करने काफ़ी नीचे आए थे, लेकिन उससे पहले वन डाउन आए थे। तो जैसे मैं कह रहा हूँ बैटिंग क्रम भी ज़्यादा कोई फिक्स नहीं है, लेकिन जहाँ तक मुझको लगता है उस क्रम से मैंने लिख दिया है। बाकी चरित्र असलंका जिन्होंने पांच रनों के स्कोर किया था, बॉलिंग से इनको कोई विकेट नहीं मिला था, अब ये भी बॉलिंग कर रहे हैं। रवि बोपारा की बात करते हैं तो छियालीस रनों का स्कोर इन्होंने किया था, बाकी बॉलिंग से एक विकेट इनको भी मिल गया था, अच्छा परफॉर्मेंस था। और पिछले मुकाबले में मैंने इनको कहा था कि आप लोग जरूर ट्राई करना, यहाँ तक कि जीएल में तो जरूर ट्राई कर लेना, because देखो ये मतलब टॉप फोर फाइव में बैटिंग के साथ साथ कुछ बॉलिंग भी प्रोवाइड करा देते हैं और बैटिंग सेक्शन में दिए गए हैं, तो अच्छी बात यह है कि मतलब बैटिंग सेक्शन में एक ऑलराउंडर खिलाड़ी मिल जाता है।
दिनेश चांडीमल की बात करते हैं, सोलह रनों का स्कोर इन्होंने किया था। बाकी वहीं देखो करीम जन्नत, देखो करीम जन्नत की बात करते हैं तो पिछले मुकाबले में एज अ बैट्समैन खेले थे और ये वन डाउन खेले थे, लेकिन ये नीचे ही खेलते हैं तो मतलब बैटिंग से खाता नहीं खुल पाया था और ये बॉलिंग नहीं किए थे। जहां तक देखता हूं देखो यहाँ पे ये बॉलिंग नहीं किए थे और एज अ बैट्समैन खेले थे। तो यही चीज़ मैं आप लोगों को बता रहा हूँ कि काफ़ी ज़्यादा अनएक्सपेक्टेड यहाँ पे इस बार का सीपीएल हो रहा है। बाकी देखो डोमिनिक डार्क की बात करते हैं तो एक विकेट इन्होंने पिछले मुकाबले में निकाला था। वहीं नवीनुल हक जो कि मतलब डेथ स्पेशलिस्ट बोल सकते हो आप लोग, अफगानिस्तान टीम के अच्छे पेसर हैं, इनको भी एक विकेट मिला था। बाकी सुरंगा लकमल को कोई विकेट नहीं मिला था। वहीं जेफरी वंडरसी जिन्होंने दो विकेट पिछले मुकाबले में निकाला था और इनको भी मैंने कहा था आप लोग जीएल में एक बार सीवीसी बना के देख लेना क्योंकि एक क्वालिटी स्पिनर है ये। देखो इनके तरफ से मैं आपको ओपन डेथ बॉलर बताता चलूँ तो एंजेलो मैथ्यूज, सुरंगा लकमल ओपनिंग में मान सकते हो, डेथ में लकमल, नवीनुल हक और डोमिनिक डार्क को मान के चल सकते हो। खिलाड़ी जो कि बेंच पे गए रिसेंट का आप लोग इनका रिकॉर्ड देख सकते हो, परफॉर्मेंस देख सकते हो। बाकी इनके तरफ से भी बॉलिंग इन्फॉर्मेशन देखो काफ़ी लंबी चौड़ी आप लोगों को लिस्ट देखने को मिल रही होगी। जो बॉलर अच्छी खासी ओवर कर सकते हैं, वैसे तो एक कोई भी पार्टिकुलर ऐसा बॉलर दिख नहीं रहा है, लेकिन आप लोग डोमिनिक डार्क और सुरंगा लकमल को मान सकते हो। बाकी जितने खेलेंगे ना भाई, सात सात आठ आठ ऑप्शन खेल रहे हैं हर टीम से, तो इस तरह मतलब बताना काफ़ी कंफ्यूजन हो जा रहा है। जैसे कि वुमेन्स में होते हैं ना ऑलराउंडर मोस्ट ऑफ the खेलते हैं, यहाँ भी ये सारे खिलाड़ी ऑलराउंडर टाइप के ही खेल रहे हैं। तो आप लोग telegram पर आना, नंबर्स ऑफ बॉलर्स काउंट करके मैं बता दूंगा कि कौन सा बॉलर आप लोगों को अच्छी खासी ओवर करके दे सकता है। देखो बाकी सीएस के ओवरऑल सारे खिलाड़ियों का रिकॉर्ड है, अगर इसमें से कोई और भी खिलाड़ी अगर खेलता है तो रिकॉर्ड देख सकते हो। केविन कोटी कोटिंगोंडा की बात करते हैं, लेग ब्रेक बॉलिंग करेंगे, अट्ठारह मुकाबले में ग्यारह विकेट इनके नाम है। और भी जितने खिलाड़ी हैं, दक्षिण धनंजय लक्षण लेफ्ट हैंड बैटिंग करेंगे, right arm medium fast bowling करते हैं, पचास मुकाबले पाँच सौ सैंतालीस रन, बैटिंग से चौदह का एवरेज है, वहीं पैंतीस पारी में पैंतीस विकेट भी इनके नाम है, ठीक है। बाकी मुटीडा लक्षण राइट हैंड बैटिंग करते हैं, slow left arm orthodox bowling करते हैं, बॉलिंग से वैसे अच्छा रिकॉर्ड है, बैटिंग से भी ठीक ठाक ही रिकॉर्ड है, छत्तीस का एवरेज है, वहीं बॉलिंग से ग्यारह पारी में सत्रह विकेट इनके नाम है। तो देख लेना ओवरऑल जितने भी खिलाड़ी हैं सबका यहाँ से मैंने रिकॉर्ड वगैरह लिखा हुआ है। बाकी जाफना किंग्स के भी ओवरऑल सारे खिलाड़ी को रिकॉर्ड है, तो आप लोग रीड करके चल सकते हो। बाकी चलते हैं Dream11 पर, देखते हैं इस मुकाबले से रिलेटेड हमारी क्या कुछ टीम बनकर रेडी हो रही है। देखो दोस्तों बात करते हैं सबसे पहले विकेट कीपर ऑप्शन से, उससे पहले बता दूं प्लीज़ वीडियो को आप लोग फुल वॉच करके आना, तभी जो चीज़ समझाऊंगा आप लोग अच्छे से समझ पाओगे। बाकी जो लोग ऑलरेडी वीडियो देख कर आ रहे हैं, होप वीडियो अच्छी लगी लाइक करना, जो लोग चैनल पर नए होंगे प्लीज़ सब्सक्राइब करके ऑल नोटिफिकेशन बेल आइकन को प्रेस कर देना, और telegram पे कोई भी फर्दर अपडेट के लिए ज्वाइन हो जाना, क्योंकि मालूम है बहुत ज़्यादा रिस्की मुकाबले हो रहे हैं, तो मैं आप लोगों को वहीं पर अपडेटेड टीम बता पाऊंगा। बाकी देखो विकेट कीपर ऑप्शन से डिकवेला और गुरबाज बेस्ट में रहने वाले हैं। अब देखना पड़ेगा डिकवेला इस मुकाबले के लिए अवेलेबल भी है कि नहीं है, क्योंकि पिछले मुकाबले में रिटायर्ड होकर वापस गए थे, तो कहीं ना कहीं ये दिक्कत में थे। तो अब देखना इंपॉर्टेंट होगा कि ये इस मुकाबले को मिस करेंगे या फिर खेलने वाले। अगर डिकवेला खेलेंगे तो मतलब मस्ट पिक रहने वाले हैं, ज़्यादा सोचने की आवश्यकता नहीं है, और गुरबाज भी मस्ट पिक रहने वाली हैं, सॉरी रहने वाले हैं। बाकी स्वामा विक्रमा को आप लोग जरूर चाहो तो ट्राई करके चल सकते हो, ठीक है।
बात करते हैं देखो बैटिंग सेक्शन से अविष्का फर्नांडो, रवि बोपारा, एंजेलो मैथ्यूज को टीम में मैंने ट्राई किया। अब चाहो तो आप बोपारा की जगह पे थिसारा परेरा या फिर असलंका को ट्राई करके चल सकते हो, क्योंकि इन तीनों का बैटिंग क्रम सेम ही रहने वाला है। चार से पाँच नंबर पर ये सब बैटिंग करने आएंगे, तो आप जिसको चाहो ले सकते हो, क्योंकि बॉलिंग भी सभी यहाँ से डाल देते हैं, ठीक है। अब बोपारा पिछला मुकाबले बॉलिंग किए, उससे पहले के मुकाबले में बॉलिंग नहीं किए हैं, तो आप चाहो तो ले सकते हो या फिर असलंका को भी ट्राई कर सकते हो। फिलहाल देखो मैंने भी बोपारा को ही टीम में लिया है। अब ऑलराउंडर सेक्शन से धनंजय डिसिल्वा, करीम जन्नत को टीम में मैंने ट्राई किया, लेकिन पिछले मुकाबले में करीम जन्नत की मतलब बॉलिंग ही नहीं आई थी। एज अ बैट्समैन खेले थे लेकिन वन डाउन खेले थे, लेकिन खाता नहीं खुल पाए थे, तो बैटिंग से बहुत ज़्यादा भरोसा है नहीं। बॉलिंग करते तो बेस्ट रहने वाले थे। अगर फिर से मालूम चलता है कि बॉलिंग नहीं करेंगे तो हो सकता है अगर जेम्स फुलर खेलें तो अपने टीम में मैं इनको ट्राई करके चल सकता हूँ, क्योंकि जब जब खेले हैं मतलब अच्छा परफॉर्मेंस इन्होंने ये दिया हुआ है, तो हो सकता है मैं अपनी टीम में इनको भी ट्राई करके चल सकता हूँ। बाकी बेनी होवेल खेलेंगे तो ये भी इंपॉर्टेंट पिक रहने वाले हैं। बॉलिंग सेक्शन से देखिए डोमिनिक डार्क, बी फर्नांडो, महेश थिशना और बाकी यहाँ से नवीनुल हक, जो कि मुझको लग रहा है तीन से चार ओवर करने वाले हैं। बाकी इन लोगों का I think over नहीं कटने वाला है, इस वजह से टीम में मैंने ट्राई कर लिया। विलेंगे का ओवर का कोई गारंटी नहीं है, कभी भी कट सकता है। बाकी वंडरसी एक मतलब क्वालिटी स्पिनर है, तो आप चाहो तो अपने टीम में इनको भी एडजस्ट करके चल सकते हो। लकमल को ग्रैंड लीग वगैरह में ट्राई कर लेना, सीएस के तरफ से ओपनिंग बॉलिंग करते हैं, मतलब कि अगर जेके के आप लोग दो तीन बैट्समैन अगर टॉप ऑर्डर के छोड़ोगे तो इनको ट्राई कर लेना, जीएल में सीवीसी बना देना, क्योंकि ओपनिंग में चटका सकते हैं विकेट। बाकी फिलहाल कुछ इस प्रकार की टीम बन के रेडी हो रही है। जहां पे बात किया जाए कैप्टन वाइस कैप्टन की, तो कैप्टन मेरे रहमानुल्लाह गुरबाज रहने वाले हैं। वीसी के तौर पे यहाँ से मैं निरोशन डिकवाला के साथ गया हूँ। अगर मतलब डिकवाला नहीं खेलेंगे तो मैं आप लोगों को बता दूंगा कि अपना टीम में कौन खिलाड़ी रहने वाला है, वाइस कैप्टन किसको बना सकते हो। अब देखो यहाँ से ना जेके की टीम फर्स्ट बॉल करेगी तो बी फर्नांडो को आप अपना वीसी बना सकते हो। वहीं सीएस की टीम फर्स्ट बॉल करेगी तो आप अपना यहाँ से वीसी नवीनुल हक को भी ट्राई करके चल सकते हो। बाकी महेश थिशना का भी बेस्ट ऑप्शन रहने वाला है। तो फिलहाल कुछ इस प्रकार की टीम बन के रेडी हो रही है, लेकिन फाइनल टीम के लिए telegram पर आना, जिसका लिंक वीडियो के कमेंट बॉक्स डिस्क्रिप्शन में मैंने दे दिया है। सेकंड चैनल है भाई, तो आप लोग थोड़ा सा देख लेना और ज़्यादा मत देखना कि आप लोग सही जगह पे आ रहे हो कि नहीं, बस ये चेक कर लेना। बाकी और सब बढ़िया रहने वाला है चैनल पे, आप लोग एक बार आना तो मज़ा आ जाएगा, ठीक है। तो मिलते हैं एक और अच्छी वीडियो के साथ, तब तक के लिए गुड बाय।